tyoharon में मेहमानों को ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी, क्योंकि मीठा तो बहुत सारा बनता है और सब खाते भी हैं। तो मीठा खा खा कर सब बोर हो जाते हैं ना तो कुछ नमकीन चाहिए होता है। और ये नमकीन इसलिए पसंद आएगा क्योंकि ये झटपट बन जाता है और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि ये महीनों स्टोर करके बड़े आराम से रख सकते हैं। नमस्कार, मैं अंकिता और आप सबका स्वागत है आपके अपने Masti Bhari duniya food channel में। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़ा सा बर्तन ले लीजिए, उसमें डाल दीजिए आप एक कप घी। तो कोई सा भी मेजरिंग कप ले लीजिए, ठीक है। तो उसी से आप कटोरी, ग्लास या फिर कोई कप, उसी से सारी मेजरिंग करनी है आपको। तो उसी से मैंने एक कप यहाँ पे पानी डाल दिया है। अब इसके बाद हम मैदा लेंगे, तो मैदा भी हम यहाँ इसी कप से टोटल चार कप मैदा लेंगे, ठीक है। तो यहाँ मैं दो कप ले लिया है, तीसरा कप और एक कप और, मतलब कि टोटल यहाँ पे मैंने चार कप मैदा ले लिया है। अब आपको क्या करना है इसमें को, ओ नहीं नहीं नहीं, अभी इसमें नमक डालना मैं भूल गई थी, सॉरी सॉरी। तो यहाँ सबसे पहले हम डालेंगे थोड़ा सा फ्लेवर के लिए यहाँ पे अजवाइन, थोड़ा सा मंगरेल और नमक। नमक बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये नमक पारा बन के तैयार हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा यहाँ पे बेकिंग सोडा, मतलब एक पिन से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने बेकिंग सोडा ले लिया है, वो यहाँ पे डाल देना है। और डालने के बाद इसको फटाफट से इसका डो तैयार कर लेना है। डो ऐसे ही मिक्स कर लीजिए और इसको मोयन देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बिना मोयन के ही ये बहुत ही खस्ता, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। इसके लिए बस इसको आटे का डो लगाकर आप तैयार कर लीजिए। पानी वगैरह अगर आपको लगे कि लास्ट में फिर पानी की ज़रूरत है तो आप थोड़ा बहुत पानी इसमें ऐड कर सकते हैं, वरना बस इसके आटे का ऐसे डो लगाना है, बस चिकन, बस बहुत ज़्यादा सॉफ्ट आटा गूँथना नहीं है आपको, बस इकट्ठा कर लेना है आपको इस तरीके से। ये देखिए, तो ठीक है, क्रैक्स वगैरह इसमें जो पड़ रहे हैं उसको रहने दीजिएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। अब लीजिए आप चकिया, और चकिया पे मैंने दो लोइयाँ बना ली उसकी ना, तो एक को मैंने क्या किया, इस पर रखा और इसको बेल लिया इस तरीके से। बहुत ज़्यादा इसकी, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है आपको और बहुत ही ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। इसकी थिकनेस जो है अभी मैं आपको बेल के फिर दिखाती हूँ आपको कट करके, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से हमने कट कर लेना है। और जो साइड साइड के जो खुरदुरे पार्ट्स हैं, मतलब कि जो आपको लगे कि जो बेकार है उसको निकाल दीजिएगा, अपने हिसाब से इसको सेप दीजिए, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा लंबा लंबा रख रही हूँ, आपको दिखा रही हूँ। इसकी थिकनेस इतनी होनी चाहिए, मतलब थोड़ा मोटा होना चाहिए, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए। ये देखिए इस तरीके से। अब इसमें जो अच्छे अच्छे पीसेस निकल रहे हैं उनको मैं निकाल दूँगी, बाकी साइड वाले जो हैं उसको मैं फिर उसी आटे में मिक्स कर लूँगी और फिर से बना लूँगी। ये देखिए इस तरीके से कट कर लिया हमने, ठीक है। अब दूसरा ले लिया हमने, दूसरे को भी इसी तरीके से सेम प्रोसेस के साथ बेलेंगे, वही थिकनेस रखेंगे, जितना मोटा उसको रखा है उतना ही मोटा इसको रखेंगे। और इसके बाद क्या करेंगे, साइड साइड वाला जो भी बचेगा उसको हम निकाल लेंगे। और जो देखिए इस तरीके से, ठीक है, ये देखिए चारों तरफ से कट कर लीजिए और बाकी वाले जो ये जो पोर्शन है उससे आप जो है बढ़िया से इसको पीसेस में कट कर सकते हैं। थोड़े से लंबे लंबे पीसेस रखते हैं क्योंकि ये नमक पारे जो है मार्केट में जो नमक पारे मिलते हैं वो इसी तरीके से लंबे लंबे शेप में मिलते हैं, तो एकदम मार्केट स्टाइल ही बना रहे हैं।
जैसे हलवाई लोग बनाते थे, बनाते हैं, उन्हीं का ख़ास ट्रिक भी यहाँ पे मैंने फॉलो किया है। हम लोग पहले क्या करते थे ना, मोयन करते थे, घंटों बैठ के उसको मसलते थे, मोयन देते थे। ऐसा कुछ नहीं करना है आपको, सेम प्रोसेस के साथ आपको काम काम करना है। और सेकंड जो आपको बात का ध्यान रखना है वो ये है कि देखिए मैंने जब डाला है इसमें मठरी को, तो वो आप देख सकते हैं ना कि तेल बिल्कुल भी गर्म नहीं था। मतलब जैसे हल्के हल्के से बबल्स आने चाहिए, उतना ही तेल आपको यहाँ पे गर्म रखना है। अब आप देख सकते हैं धीरे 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 ये सारे जो है ऊपर आ रहे हैं, ठीक है। तो अब क्या करना है, बस एक चम्मच लेना है आपको और हल्का हल्का सा जैसे जो लगे ना, ये देखिए इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से चलाना है, बहुत ज़्यादा इसमें चम्मच नहीं चलाना है। अब फ्लेम को हाई कर देना है आपको, उसके बाद ही चलाना है आपको। तो आप देख सकते होंगे ना कि एक एक मठरी में कितना अच्छे से क्रैक्स आया है, कितना बढ़िया से ये फूला हुआ है। ये देखिए, देखा आपने कितना बढ़िया इसमें क्रैक्स आए हैं। बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है, बहुत खस्ता ये बन के तैयार हुआ है। जब आपको लगे कि आपकी मठरी जो है थोड़ी सी ऊपर आ रही है ना, ऊपर अच्छी तरीके से तैरने लगे, तब आप गैस का फ्लेम जो है हाई करिए और उसके बाद एक बढ़िया सा कलर आने तक आप इसको फ्राई करिए। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा इसमें कलर आ चुका है, क्रैक्स आपको खुद ब खुद दिख रहे होंगे। इसी से पता चल जाए, पता चल रहा है ये कि कितना खस्ता बना है ये और कितना ज़्यादा मार्केट जैसा एकदम मेरी हमारी जो नमक पारे हैं वो बनके तैयार हुए हैं। सेकंड बैच भी मैं डाल रही हूँ तो भी आप देख सकते हैं कि तेल कितना गर्म है। इतना ही तेल गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे आपको नहीं डालना है। जब आप जब आप डालो तो तेल इतना ही गर्म होना चाहिए, उसके बाद ऊपर से फिर से जब ऊपर तैरने लगे तब आप गैस का फ्लेम हाई कर दो धीरे से। अब मैं इसको दिखा रही हूँ आपको, ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार है। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।